काट लिया है दो बड़े प्याज को बारी काट लिया है थोड़ा समय ने यहां स्वीट कॉन लिया है तो चली देखते हैं कैसे बनती है इसके लिए हमें सबसे पहले एक बाउल लेना है सबसे पहले हमें एक बाउल लेंगे इसमें यह ओर से डालूंगी और इसमें यह बारी क पतागो भी हरी मिर्च, स्वीट कॉन और यहां प्यास डाल दूंगे अब हम इसमें सुखा मसाला डलेंगे थोड़ा सा हल्दी पोडर, थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा लाल मिर्च पोडर, स्वादा नुसार नमक, थोड़ा सा भूना, पिसा, जीरा पोडर अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक इसमें सा बैटर प्यार करेंगे यहां हम और थोड़ा पानी डालेंगे यह हमारा बैटर बन चुका है, अब हम इसे पांच मिनट के लिए रेष्ट करने छोड़ देंगे यह हमारा बैटर अच्छे से हो गया, आप देख सकते हैं, अब हमें इसके छोटे-छोटे बॉल बनाएंगे, तो यहां आप देख सकते हैं, ऐसे पूरे बैटर का बॉल बना लेंगे, यहां आप देख सकते हैं, इसे फृराई करेंगे, यहां मैंने पैन में औ Alors को गरम होने के लिए छोड़ राखाता है, यह हमारा ऑउल गरम हो चुका है, यह हमारा गैस का फ्लेम मेडियम रहेगा अब हम एक एक करके इसे फ्राई करेंगे, बहुत सी पल ठना है अर्फ सकते हैं हमार gebracht हो चुका अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगी निकाल लेंगी नहीं अर्समार यदिबली ट्यक्रों do यहां दो-चब मच मेनबात में डाल दिया है अब हम आक खरसा ही कट होगा से लसुन और मिर्ची डालेंगे हलका से भूल लेंगे अब हम आओं यह बाड़ी देक्ट में कट होगा प्यास पिलता कहँं से बलेंगे इस वे ठीजार रहे दाप तरी बहुत मुछार राट है कि अब भाने करी अब हम इसे मिक्स करों स्कुलेंगे अि अनुदूड़ा तरी शिए बहुतम पाने करेञे थोड़ा चुर पनी तो यह double क्रूं है अब हम लोकार ठीज़ कर लेंगे अब कम Bless सब्सक्राइब कर देंगे और इसी सॉस में अच्छे से डिप कर देंगे अब इसमें बारी कठा हुआ हरा धनिया डाल की गैस का फ्लेम बांद कर देंगे यह हमारा रेडियो चुगा ओट्स मंचुरियन की रेसिपी